Hi friends, this is Monica and you are watching me on FilmiBeat. Well दोस्तों, जिस तरीके से Sushant Singh Rajput को रोका गया था टेलीविज़न में वापस आने से और बाकी फिल्मों में उनको साइन करके शूट्स नहीं स्टार्ट कर रहे थे, उनको काम करने से बेसिकली रोका गया था, उसी तरीके से एक बार फिर Amit Sadh को किया था। जी हाँ, Amit Sadh और Sushant Singh Rajput ने एक ही साथ डेब्यू की थी फिल्म Kai Po Che से बॉलीवुड में। एंड वेल वो फिल्म बहुत ज़्यादा हिट हुई एंड वहाँ से ही आप कह सकते हो कि तीनों जो एक्टर्स हैं उनको बहुत एक अलग पहचान मिली, एक रिकग्निशन मिली। जी हाँ, Kai Po Che टर्निंग पॉइंट बनी तीनों एक्टर्स के लिए। लेकिन Amit Sadh जो Sushant Singh Rajput के साथ डेब्यू में थे, उन्होंने जब Kai Po Che की थी, उन्होंने बताया हाल ही में कि उन्होंने टेलीविज़न छोड़ के फिल्म इंडस्ट्री में क्यों एंटर किया। जी हाँ, उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में नहीं आना था, लेकिन जब वो टेलीविज़न शोज़ करते थे तो लोगों ने Amit Sadh को पसंद बहुत किया था टीवी सीरियल में, लेकिन उनके आउटस्पोकन एटीट्यूड की वजह से उनको काम नहीं मिलता था। जी हाँ, और एक नहीं बल्कि यहाँ पे इस तरीके से होता है कि हर जगह नेपोटिज्म इतना ज़्यादा है कि उनको काम देने से रोका गया था। जी हाँ, जो बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स रहते थे वो आपस में डिस्कस कर लेते थे कि इसे काम नहीं देना है, इसे मत दो, किसी और को दो, ये आ, सीधा बोल देता है, ये ऐसा है, ये वैसा है, और सीधा कह कर कर अपने कॉन्टैक्ट्स दिखाकर बेसिकली उनको काम करने से रोका गया। बल्कि एक चैनल की नहीं मैं बात कर रही हूँ, मैं एंटायर टेलीविज़न सीरियल्स की बात कर रही हूँ जो हर चैनल होता है पर्टिकुलरली, चाहे वो कोई भी चैनल हो आपका, Star Plus, Sony, Zee, Colors, कोई भी हो। तो जब उन्हें ऐसा लगा और उनको ये चीज़ पता चल गई कि अब वो टेलीविज़न में कितना भी ऑडिशंस दे, कितने भी वो अपने खुद को प्रूव करे, लेकिन टेलीविज़न में अब उनको कोई शो नहीं मिलने वाला है। बेसिकली टेलीविज़न ने उनको बैन किया है। तो जब उनको ये चीज़ पता चली तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, डेफिनेटली वो टीवी छोड़ के फिर वो बॉलीवुड में उन्होंने अपनी किस्मत आजमाने चले गए और उनकी पहली पिक्चर ही हुई बहुत बड़ी हिट। जी हाँ, तो हाल ही में ये बात Amit Sadh ने बताई थी कि उन्हें भी टेलीविज़न में बैन किया था। तो ये जो चीज़ है ये इंडस्ट्री में इस तरीके से ही चलती रहती है और आप सबको पता होगा कि इंडस्ट्री का यही पैटर्न है कि जहाँ पे कॉन्टैक्ट्स है, जहाँ पे फ्रेंड्स है, तो एक दूसरे का हर कोई सुनता है एंड नेपोटिज्म जो है वो कभी ख़त्म नहीं होता। भले आप कितने भी टैलेंटेड हो, लेकिन अगर आपको किसी इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंसर ने मना किया या स्ट्रॉन्ग पावर ने अगर आपको मना किया तो आपका टैलेंट नहीं देखा जाता, बल्कि अपने कॉन्टैक्ट्स देखे जाते हैं, जो बहुत ही गलत है। तो गाइज़ आप लोग मुझे बताओ कि Amit Sadh के को टेलीविज़न में बैन किया था, इस वजह से आज वो फिल्म इंडस्ट्री में ट्राई किए एंड डेफिनेटली वहाँ पे उनको एक अलग पहचान मिली एंड अब वो Breathe और बहुत सारे ओ टी टी वेब series पे भी आपको नजर आएंगे। आप लोग मुझे बताओ कि क्या कहना है आपको इस टॉपिक में, और जब Amit Sadh ने इसके बारे में खुलेआम कह दिया है तो अब आप लोगों को क्या लगता है कि क्या ऐसे एक्टर्स आके सपोर्ट करेंगे तो कुछ नया चीज़ या नया बदलाव या नया कुछ चेंज आपको दिखेगा इस इंडस्ट्री में, या इंडस्ट्री ऐसी ही रहेगी? Let me know guys, आपके थॉट्स क्या हैं नीचे कमेंट बॉक्स सेक्शन में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और सारे अपडेट्स के लिए देखते रहिए FilmiBeat.